नमस्कार दोस्तों मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एक और न्यू फ्रेश वीडियो में तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाली हैं न्यू लॉंच होंडा CB-Sign K BS6 मोडल के बारे में फाइनली होंडा ने अपनी CB-Sign K BS6 मोडल को इंडियन मार्केट में लॉंच कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम इस बाइक की सारी डिटिल्स की उपर बात करने वाली हैं तो आप इस वीडियो को अंतिताक जरू से देखिएगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं बाइक के इंजन के बारे में तो हॉंडा CB-Sign K BS6 मोडल में आपको देखने को मिलता है 124.7cc का सिंगल सेंडर 4.2 बाल्ब एयर कूल BS6 F5 इंजिन जिससे आपको देखने को मिल जाता है 10.7BHP का बावर और 10.3 Nm का टॉर्क है तो इस बाइक के BS6 मोडल में आपको बावर और टॉर्क दोनों ही ज़्यादा देखने को मिल जाती हैं और इस बाइक में अब आपको 5-speed का गैर बॉक्स देखने को मिल जाता है वहीं आपको पहले इस बाइक में 4-speed का गैर बॉक्स देखने को मिलता था साथी साथ इस बाइक में अब आपको fuel injector system भी देखने को मिल जाता है जो कि यहाँ पर काफी अच्छी बात है दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो CB-Sign-K BS6 मोडल में आपको देखने को मिलता है फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रेयर में ड्रम ब्रेक प्लस कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम तो यहाँ पर आपको इस बाइक की ब्रेकिंग में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता है और यहाँ पर अगर हम बात कर लें इस बाइक की माइलेज के बारे में तो इस बाइक की माइलेज यहाँ पर 15% तक इंक्रीज हो चुकी है क्योंकि इस bike के BS6 model में अब आपको fuel injector system और 5 speed का gearbox देखने को मिल जाता है इसलिए इस bike की mileage यहाँ पर पहले से और भी ज़्यादा बहता निकल कर आने वाली है दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं इस bike के model के बारे में तो CB, Sine K, BS6 model में आपको ज़्यादा कुछ change देखने को नहीं मिलते हैं जैसे कि इस bike में आपको new colors and new graphics देखने को मिल जाती हैं और इस bike के meter console में आपको मालबा detecting light देखने को मिल जाती है बाकी सम model आपको बिलकुल पहले की तरह ही देखने को मिलता है दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं इस bike की एक्सरूम प्राइस के बारे में तो Honda CB, Sine BS6 top model की एक्सरूम प्राइस है 70,000 रुपीज और अगर आप लोग इस bike के BS4 model को purchase करने की सोच रहे थे तो आप लोग इस bike के BS6 model को purchase कर सकती हैं क्योंकि इस bike में आपको mileage ज़्यादा देखने को मिल जाता है साथी साथ इस bike में आपको power भी ज़्यादा देखने को मिल जाती है तो आप लोग इस bike के BS6 model को purchase कर सकते हैं तो इस bike के बारे में यही news मुझे आपसे share करनी थी अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को like करके चैनल को subscribe कर लिजेगा अम मुलाकात होगी next वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए राइट सेप जैंद